केदारनाथ में भारी बारिश और घने कोहरे के कारण प्रशासन ने धतकाल प्रभाव से केदारनाथ यात्रा पर रोक लगा दी है जिसके चलते कई शर्धालों फस गए हैं मौसम विभाग ने दो दिनों के भारी बारिश का अलर्ड जारी किया है बारिश की वज़े से प्रशासन ने केदारनाथ यात्रा पर रोक लगा दी है प्रशासन ने मंगलवार तक बारिश के अस्तार को देखते हुए शर्धालों से जहां पर हैं वही रहने साथी सतरकता बरतने की अपील की केदारनाथ यात्रा सोमवार को सिरफ एक घंटे ही चली शधालू दिन धर अराथे के दर्शन करते रहे लेकिन जिला मुख्याले से गौरी कुण तक कई जगहों हजारों यात्री रोके गए हैं केदार खाटी और केदारनाथ में तेजबारिश और घंटा कोहरा चाने की वज़े से प्रिशासन ने यात्रा पर रोक लगा दी है इस दोरान व्रुद्र प्रयाग से गुप्त काशी तक जगह जगह 5,000 शधालू को रोक दिया गया है जिला आपदा प्रबंदन अधिकारी नंदन सिंग रजवार के अनुसार शधालों के सुरक्षा को लेकर तोन प्रयाग से केदारनाथ तक सुरक्षा वलों को तैनाथ किया गया है मौसर विभाग के अलर्ट को ध्यान में रखकर ये फैसला लिया गया है मौसर विभाग के पुर्वानुमान को ध्यान में रखते हुए पुलिस ने शरधालों से जहां पर मौजूद है वहीं पर रहने के अपील की है पुलिस उपाधिक्षक पीके घिर्डियाल ने शरधालों से कहा जिन शरधालों ने कमरे बुक नहीं कराए है उन्हें रूद्र प्रयाग से अगस्त मुनी के बीच होटल लॉज डेस्टरॉंट धर्मचाला में भीचा जा रहा है साथ ही जिन शरधालों के कमरे बुक करा रखे हैं उन्हें अगले आदेश तक अपने कमरों में ही रुपने के लिए कहा गया है न्यूस जेस्ट रियल केवर न्यूस